Hey guys, welcome to StudyIQ now आज के समय भूटान और इंडिया बस दो देश बचे हैं साउथ एशिया में जिन्होंने चाइना का belt and road initiative join नहीं किया और चाइना के डेट ट्रैप में नहीं फंसे। बाकी आप हर जगह देखो तो चाइना की इन्वेस्टमेंट है, उनके डेट हैं और नॉर्दर्न फ्रंटियर में तो बहुत से देश हैं जो आज के समय इंडिया के प्रति हॉस्टाइल हैं, जैसे कि चाइना, पाकिस्तान और अनफॉर्चुनेटली अब यहाँ पर नेपाल भी इस लिस्ट में आ चुका है। मगर भूटान हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और भूटान की इंपॉर्टेंस को समझते हुए इंडिया और भूटान की दो कंपनीज हैं, इन्होंने joint venture project साइन किया है for a hydro power plant. इसमें क्या करेंगे कि भूटान की धरती पर एक Hydro Power प्लांट बनेगा, जो प्लांट ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा, ये बेची जाएगी टू इंडिया, इंडिया इसके बदले पे करेगा भूटान को, तो इससे भूटान अर्न कर पाएगा, कमा पाएगा। खास बात यहाँ पर यह है कि पहली बार हम joint venture रूट अपना रहे हैं जिससे इंडिया और भूटान दोनों को बेनिफिट होगा। नाउ सिंस हम यहाँ पे बात कर रहे हैं भूटान की, आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा कि सार्क और बिम्स्टेक हमारे रीजन के दो इंपॉर्टेंट ग्रुप हैं। प्रश्न आपसे ये है कि भूटान इनमें से किन का पार्ट है? ऑप्शन ए भूटान दोनों का पार्ट है, ऑप्शन बी भूटान सिर्फ सार्क का पार्ट है, ऑप्शन सी भूटान सिर्फ बिम्स्टेक का पार्ट है, या फिर ऑप्शन डी भूटान ना सार्क ना बिम्स्टेक किसी का भी पार्ट नहीं है। नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करो। सो अब डिस्कस करते हैं कि जो ये first joint hydro power project है ये कहाँ पर बनेगा, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, डेडलाइन क्या है, सब कुछ आपको जानने को मिलेगा। So a lot to know, a lot to discuss as always, but before we begin go to Google Play Store, download the StudyIQ education app. और आप अगर यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो हमारा flagship UPSC कोर्स यहाँ पे अवेलेबल है। आप ऑफलाइन जाएंगे, वहाँ पे आपको पे करना होता है one lakh sixty thousand, one lakh seventy thousand rupees for just three months course. मगर यहाँ पे आप बहुत ही अफोर्डेबल रेट पर यूपीएससी की तैयारी अपने घर से या कहीं से भी कर सकते हैं और इस कोर्स के लिए ईएमआई ऑप्शन भी अवेलेबल है। और आप अगर चाहते हैं नोटिफिकेशन हमारे चैनल की हर वीडियो की, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा and make sure to press the bell icon notification button. तो जैसे मैंने आपको बताया, इंडिया और भूटान ने एक joint venture project साइन किया है। और देखो आज के समय हाइड्रो पावर पूरे साउथ एशिया में डिप्लोमेसी का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुका है। आप अगर चाइना को देखो तो वो भी पाकिस्तान में डैम्स और Hydro Power प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट कर रहा है ताकि पाकिस्तान वहां पर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर पाए। सिमिलरली इंडिया और चाइना दोनों मिलकर कोशिश कर रहे हैं कि नेपाल में ऐसे जो प्रोजेक्ट हैं इनको हम फाइनेंस करें। और अब भूटान में भी हम देख रहे हैं कि जॉइंट प्रोजेक्ट साइन किए जा रहे हैं फॉर हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। आप अगर इंडिया और भूटान का टोटल ट्रेड देखें जो वन बिलियन डॉलर से थोड़ा सा ऊपर है, इसमें से जो भूटान के एक्सपोर्ट्स हैं टू इंडिया, इसमें से 80% है इलेक्ट्रिसिटी। भूटान अपने देश में इन Hydro Power प्रोजेक्ट से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है और जो इंडियन स्टेट्स हैं जैसे कि आसाम, अरुणाचल प्रदेश, ये इलेक्ट्रिसिटी भूटान से परचेज करती हैं for their own use. Now trade वगैरह ये अपनी जगह है। मैं आपको ये भी बता दूं कि भूटान को इंडिया, मैं आपको ये भी बता दूं कि भूटान को इंडिया 5000 करोड़ रुपीस एडिशनली पे करेगा भूटान के ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान के लिए, जो 2018 में शुरू हो चुका है। तो भूटान के साथ हमारा ट्रेड भी है और साथ ही साथ हम अलग से भी उनके बजट के लिए फाइनेंस प्रोवाइड करते हैं। सो जिस प्रोजेक्ट की हम बात कर रहे हैं इसका नाम है कोलोंगचू हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। इसकी टोटल कैपेसिटी है 600 मेगावाट। बताया जा रहा है कि ये जो प्रोजेक्ट है ये 2025 का जो सेकेंड हाफ होगा तब तक ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इसमें टाइम लगता है। यहाँ पे आप एक नदी पर बहुत ही बड़ा एक तो पहले बैरिकेड बनाओगे, फिर वहाँ पर जो रिवर का फ्लो है उसको हार्नेस करने के लिए आप एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट बनाओगे, तो इस सब में टाइम लगता है। तो आराम से पाँच साल लगेंगे इस पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने में। और जो मैंने यहाँ पर बात करी है joint venture की, तो इसमें देखो भूटान की एक कंपनी है Druk green power corporation DGPC, और इंडिया की कंपनी है सतलुज जल विद्युत निगम लिमिटेड SJVNL। ये दोनों मिलकर यहाँ पर इस पर काम करेंगी। अब इस सब में पैसे कितने लगेंगे, देखो अभी के लिए जो इसकी कॉस्ट है ये डिसाइड की नहीं गई है। मोस्ट प्रॉब्ली अगली बार जब भूटान के प्राइम मिनिस्टर ये इंडिया में आएंगे या फिर जब इंडियन पीएम भूटान में जाएंगे तब इस पर ज़्यादा क्लैरिफिकेशन आएगी, मगर अभी के लिए इसके प्लान्स बनाए जा रहे हैं और बहुत ही जल्द मेरे हिसाब से इसकी कंस्ट्रक्शन के लिए ये लोग टेंडर निकालेंगे। अब आपका यहाँ पे क्वेश्चन होगा कि ठीक है joint venture है तो मतलब कि 50-50 पार्टनरशिप में बनेगा, तो मेरा यहाँ पर आंसर है हाँ बिल्कुल इसको 50-50 पार्टनरशिप में बनाएंगे। मगर देखो इसमें यहाँ पर भी इंडिया की हेल्प होगी, जो ओवरऑल फाइनेंसिंग होगी मतलब कि सॉफ्ट लोन जो प्रोवाइड किए जाएंगे इस प्रोजेक्ट के लिए वो मोस्ट प्रॉब्ली आएंगे भारत सरकार से। तो भारत सरकार यहाँ पर लोन प्रोवाइड करेगी, ये दोनों जो कंपनीज है ये इंश्योर करेंगी कि ये जो प्रोजेक्ट है ये कंप्लीट हो, और फिर जब इंडिया को पैसे वापस मिल जाएंगे तो 30 साल के बाद ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ये भूटान की सरकार को मिल जाएगा। It will become a state owned project of the Bhutanese government. तो भूटान के लिए एक बहुत ही अच्छा सौदा है और इसलिए आप देख भी रहे हैं कि भूटान हमारे साथ खड़ा है। इन दी एंड देखो भूटान के लोगों को हमारी शक्लें नहीं पसंद, हमसे खुशबुएं नहीं आती। इन दी एंड बात आती है फाइनेंसिंग की कि आप कितना प्रॉफिट पहुंचा सकते हैं कंट्री को। हम भूटान को प्रॉफिट पहुंचा रहे हैं, उनके लिए हम बेनिफिट का काम कर रहे हैं, उनको डेट ट्रैप में नहीं फंसा रहे, तो इसलिए भूटान आज के समय हमारे साथ खड़ा है। नाउ अब हम बात करते हैं लोकेशन की कि जो 600 मेगावाट का प्रोजेक्ट है ये बनेगा कहाँ पर। तो भूटान में एक छोटी सी नदी है, इसका नाम है कोलोंगचू रिवर। ये आपको मिलेगा इनकी ये वाली डिस्ट्रिक्ट में। इसकी लोकेशन मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ये आपको मिलेगा ईस्टर्न भूटान में। तो मतलब कि ये जो पार्ट है ना भूटान का, यहाँ पे आप अगर बड़ा मैप देखो, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इस पार्ट की। तो चाइना के साथ भी यहाँ पर बॉर्डर शेयर होती है और ये जो लोकेशन है बाय the way ये वो लोकेशन नहीं है जिसको चाइना क्लेम करता है। रिसेंटली जो लोकेशन कंट्रोवर्सी में थी वो थी ये वाली लोकेशन। यहाँ पर वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जिसको चाइना क्लेम कर रहा है। हो सकता है कि इन द फ्यूचर इंडिया और भूटान यहाँ पर इस एरिया के लिए भी कोई ना कोई प्रोजेक्ट अनाउंस करे। इट इज़ पॉसिबल, मगर अभी के लिए कुछ अनाउंसमेंट हुई नहीं है। ओवरऑल अगर हम देखें हाइड्रो पावर सेक्टर के बारे में तो इंडिया ने भूटान के लिए बहुत से प्लांट्स इससे पहले बनाए हैं। ये तो हम पहली बार देख रहे हैं कि joint venture हो रहा है। इससे पहले क्या सिस्टम था कि इंडिया लिटरली भूटान में जाकर ये प्रोजेक्ट बनाता था और भूटान यहाँ से जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती थी वो इंडिया को बेचता था। सो 2019 में, अगस्त 2019 में हमने इनके लिए एक प्लांट कंप्लीट किया था। इसका नाम था Mangdechhu hydro electric project. Total आज के समय इंडिया के बनाए गए चार प्लांट भूटान में ऑपरेशनल है। एक तो है 336 मेगावाट का चूका हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट, उसके अलावा है कुरीचू, ये काफ़ी छोटा है, सिर्फ 60 मेगावाट का प्लांट है। फिर है 1020 मेगावाट का ताला हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट, और फिर रिसेंटली जो बना है Mangdechhu hydro electricity power plant. Total अगर हम देखें जो कंट्रीब्यूशन है इससे भूटान की हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैपेसिटी का, तो ये बनता है 2100 मेगावाट। तो इंडिया का कंट्रीब्यूशन भूटान में बहुत ज़्यादा बड़ा है। हम हर तरफ से इनको हेल्प कर रहे हैं। That is why Bhutan is standing with us. तो ये है एंड इस वीडियो का। आपको अगर मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन चाहिए तो गो टू टेलीग्राम ऐप और यहाँ पर सर्च करिए at the rate Dhawan sir, आपको मेरा यहाँ पर चैनल मिल जाएगा और मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको अवेलेबल होगी। So for the time being this is the end of this video. Thanks for listening and as always God bless you all.